बिहार के पूर्व डेपटी सीम और मौजूदा नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव गुरुवार को शादी के बंधन में बन कए उन्होंने बेहत गुपचुप तरीके से दिल्ली में एक साधे समारों में बच्पन की दोस्थ से शादी कर ली खबर ऐसी भी आई कि भले ही शादी में उनके पिता लालू यादव और मा राबडी देवी मौजूद रहे हों लेकिन वो इस शादी से खुश नहीं थे इसकी वज़ा तेजस्वी की पत्नी का दूसरी जाती और दूसरे धर्म से होना है दरसल तेजस्वी की पत्नी ने दो साल पहले क्रिश्यन धर्म अपना लिया था तब से उनका नाम एलेक्सिस उर्फ रशेल गोडिन हो है शादी को लेकर अब सवाल उठ रहा है कि क्या देजस्वी यादव से शादी के लिए उनकी गल्फरेंड एलेक्सिस को अपना धर्म बदलना पड़ा है कहा जा रहा है कि हाँ ये बात बिल्कुल सच है अलेक्सिस के हिंदु धर्म अपनाने को तयार होने पर ही लालु यादव और राबडी देवी शादी के लिए तयार हुए थे आरजेटी सुतरों के हवाले से खबर आ रही है कि लालु यादव की पुत्रवधू अलेक्सिस अब राजश्वरी यादव के नाम से जानी जाएंगी बताया जा रहा है कि शादी के ठीक पहले कानूनी प्रक्रिया को फॉलो करते हुए अलेक्सिस और राशेल गोडिनों ने हिंदु धर्म अपनाया है उन्होंने अपना नया नाम राजश्वरी यादव कबूल किया है हालाकि अलेक्सिस के हिंदु धर्म अपनाने के सवाल पर लालू फामली की ओर से अब तक कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है बताने की तेजस्वी आदव और रशेल ने नई दिल्ली के दिल्ली पाबलिक स्कूल आर के पुरम में एक साथ पढ़ाई की थी और यहीं इनके मुलाकात हुई थी रशेल इसाई हैं और एक गयराजनितिक परिवार से तालुक रखती हैं और हर्याना की मूल निवासी हैं फिलहाल रशेल नई दिल्ली के न्यू फिर्ण्स कॉलिनी में रहती हैं और पेशे से एयर होस्टेज रह चुकी हैं रशेल ने तेजस्वी संग रिलेशन्शिप में आने के बाद कुछ प्रजेक्स पर तेजस्वी के साथ काम किया है आपको कैसा लगा हमारा वीडियो हमें कॉमें सेक्षन में बताएं वीडियो को शेयर करें लाइक करें बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल चानल टीवी नाइन भारत वर्ष देश बनता है अपने नागरिकों से ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ कर्तव्य पर भी ध्यान दे जो सच्चाई का आदर करें लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखें जो सिर्फ जानकार न बने बलकी जागरुक भी रहें इस काम में टीवी नाइन डिजिटल है आपका मददकार लगातार ताकि आप भीड का हिस्सा न बने बलकी रह दिखाएं भीड को देख पे रहें टीवी नाइन डिजिटल देख रहें टीवी नाइन डिजिटल